तो चेहरा एक अलग सी आभा से चमकने लगता है। दर्पण के सामने से हटने का मन नहीं करता, उसी के साथ हर समय रहने का मन करता है। उसकी छोटी छोटी बातें अर्थपूर्ण लगने लगती हैं और प्यार के खूबसूरत एहसास के साथ अपने में ही सिमट कर रहने का मन करता है। सारी दुनिया बहुत खूबसूरत लगने लगती है। आज के विपरीत वह ज़माना ही ऐसा था कि दिल की बात को शब्दों का जामा पहनाने में इतना समय लग जाता था कि परिस्थितियां बदल जाती थीं और प्रेम अभिव्यक्ति से पहले ही दम तोड़ देता था। यही मेरे और श्याम के साथ हुआ। उसके पिता की आकस्मिक मृत्यु का समाचार मिलते ही वह भोपाल चला गया और फिर उसके बाद कभी नहीं लौटा। उस जमाने में संपर्क करना इतना आसान नहीं था, पत्रों का ही सहारा था। चार पांच पत्र मैंने लिखे, लेकिन उसने एक भी पत्र का जवाब नहीं दिया। उससे संपर्क टूटने का मुझे बहुत दुख हुआ, लेकिन क्या करती, समय के साथ समझौता करना पड़ा। चोरी चोरी छुप छुप कर आंसू बहाती रहती थी। माँ ने उदास देखकर टोका भी तो बनावटी मुस्कुराहट से जवाब देती, कुछ नहीं माँ। समय बीतता गया, श्याम की यादों पर धूल की परतें चढ़ने लगी। धीरे धीरे बारिश के पानी ने उनको धो पोंछ भी दिया। मेरा विवाह हो गया और दो बच्चे भी हो गए। अपनी गृहस्थी की उलझनों में व्यस्त रहने के कारण उसका नाम कहीं सुनती तो उसका धुंधला सा चेहरा आंखों के सामने आ जाता। इससे अधिक और कुछ नहीं। और आज यह उसका फेसबुक पर अप्रत्याशित संदेश, उसने तो मेरे पूरे अस्तित्व को ही हिलाकर रख दिया था। पूरे बदन में जैसे बिजली सी कौंध गई हो। इसी को तो पहले प्यार की अनुभूति कहते हैं, जो उम्र के इस पड़ाव में भी नहीं। पूरी रात आंखों में ही कट गई। सुबह के पाँच बज रहे थे। मैंने अपने विचारों पर झटके से विराम लगाया और उठकर मुंह हाथ धोकर सुबह टहलने के लिए निकल गई। लौटकर थकान और रात भर न सोने के कारण सोफे पर ही अधलेटी होकर गहरी निद्रा की गोद में समा गई और तब जागी जब पति ने आकर उठाया और कहा, यहाँ कैसे सो गई, उठो, नौ बज गए हैं। मैं हड़बड़ाकर उठी और रात की घटना याद करके ऐसा लगा जैसे कोई सपना देखा हो। श्याम के संदेश ने मेरे मन में हलचल तो मचा दी थी, लेकिन अपने निर्णय पर अडिग रहकर उसके संदेश का उत्तर नहीं दिया। यह क्या, चार दिन बाद ही फिर वही संदेश। इस बार मेरा मन डोल गया और मैंने अपने मन को समझाया, बात करने में हर्ज ही क्या है, देखूं तो सही वह क्या कहना चाहता है। इतने सालों बाद उसके जीवन में क्या परिवर्तन आया है। मैंने एक सेप पर क्लिक कर दिया और जवाब में थोड़ा बनावटी रोष दिखाते हुए लिखा, हाँ, तुमने सही पहचाना, मैं पाखी त्रिपाठी ही हूँ। इतने सालों बाद तुम्हें कैसे मेरी याद आई? याद तो उसकी आती है जिसे भूला गया हो, मैं तो तुम्हें कभी भूला ही नहीं। उसने सादगी से जवाब लिखा। यह अप्रत्याशित उत्तर सुनकर अपनी बढ़ी हुई धड़कनों को कंट्रोल करके मैंने उसी अंदाज में पूछा, फिर मेरे पत्रों का जवाब क्यों नहीं दिया? पिताजी के देहांत के बाद घर की पूरी जिम्मेदारी मेरे ऊपर आ गई थी। माँ पढ़ी लिखी तो थी नहीं, बहनें बहुत छोटी थीं। घर का खर्च चलाने के लिए मुझे अपनी पढ़ाई बीच में छोड़नी पड़ी।
जीवन को नए सिरे से जीना था। पिताजी के रिक्त स्थान पर मुझे मेरी योग्यतानुसार नौकरी तो मिल गई, लेकिन वेतन इतना कम मिलता था कि घर का खर्च चलाना भी कठिन था। उस समय इतनी उलझनों के बीच तुम्हारे पत्रों की भाषा समझने वाला कोमल दिल पाषाण की तरह कठोर हो गया था। सब कुछ बेमानी लगने लगा था। उफ, इतनी तकलीफें झेली तुमने, मुझे बताते तो, मैंने उदास मन से उत्तर दिया, तो उसने बीच में ही बात काट कर लिखा, क्या फायदा होता, तुम्हें भी दुख ही पहुंचता। जब पूरा भविष्य ही अंधकार में लग रहा था, तब अपनी खुशी के बारे में तो सोच भी नहीं सकता था। लेकिन दो साल बाद मैं ऑफिस के काम से मुंबई गया तो तुम्हारे घर भी गया था, लेकिन तब तक तुम लोग वहां से जा चुके थे। उसके बाद कैसे संपर्क करता तुमसे, काश उस जमाने में भी मोबाइल होता तो कितना अच्छा होता। हाँ, पिताजी का ट्रांसफर हो गया था, मैंने लंबी सांस लेते हुए कहा। और तुम कैसी हो? ठीक हूँ, फिर बात करते हैं। मेरा मन अजीब सी उदासी से घिर गया था, इसलिए मैंने संक्षिप्त उत्तर दिया और ऑफलाइन हो गई। मन बहुत उदास हो गया था, आंखों में आंसू छलछला आए। सोचने लगी, तकदीर भी क्या क्या रंग दिखाती है, कोई भी घटना अकारण नहीं घटती। श्याम मेरी फ्रेंड लिस्ट में स्थान ले चुका था। तीन चार बार की चैटिंग से ही हमने एक दूसरे के परिवार के बारे में काफ़ी कुछ जान लिया था। उसकी दो बेटियां ही थीं। पत्नी बहुत अच्छी थी, लेकिन मेरा स्थान उसके जीवन में रिक्त ही रहा। यही मेरे साथ हुआ था। पति के नीरस स्वभाव के कारण दिल का कोना खाली ही रहा। एक दिन उसने मेरा मोबाइल नंबर मांगा। पहले तो मैंने कई बार टाला, लेकिन उसके बार बार आग्रह ने और पुराने जमाने के विपरीत आधुनिक पुरुष स्त्री के बीच दोस्ती के संबंध वाली सोच ने मुझे दुस्साहसी बनने पर मजबूर कर दिया। इतने वर्षों बाद जब उसकी आवाज़ मैंने फ़ोन पर सुनी तो लगा कि मुँह प्रेम निवेदन मुखरित हो गया था। उसने पहली बार अपने प्यार को शब्दों का जामा पहनाया। मैं निःशब्द होकर उसकी बातें सुनती रही। उसने मुंबई में मेरे साथ रहते हुए क्या क्या अनुभव किया, सब बताया। फिर मैंने भी उसके प्रति अपनी चाहत का इजहार किया। समय के अंतराल में अल्हड़ प्रेम की नदी ने परिपक्व दोस्ती के समुद्र का रूप ले लिया, जिसमें ठहराव था, गहराई थी। इसका पूरा श्रेय श्याम को जाता है, जिसने मेरे पूरे अस्तित्व को ही अपने में समेट लिया था। उम्र के इस पड़ाव में जब मैं वैवाहिक जीवन के कर्तव्यों का बोझ ढोते ढोते थक गई थी, शरीर में शिथिलता आने के कारण जीवन खालीपन और नीरसता से व्याप्त हो गया था, वह श्याम की बातों से सरसता, नई ऊर्जा और उमंग से सराबोर हो गया था। जब कभी वह कहता, पाखी तुम्हारी हंसी बहुत प्यारी है, या मेरी फोटो देखकर कहता, आज भी तुम उतनी ही खूबसूरत लगती हो, तो मुझे अपने पर गर्व होने लगता। ये सोचकर कि आज भी मैं किसी की यादों में बसी हूँ, मुझे अपना पूरा अस्तित्व ही महत्वपूर्ण और अर्थपूर्ण लगने लगता।